Question की स्टेटमेंट है, the census of nineteen eighty one shows that on a certain flat in Karachi the number of children in each family is five three three zero two one zero three and one respectively. Find the average of children per family. Question को सॉल्व करने से पहले मेरी नए आने वाले स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट्स और लाइक करना मत भूलें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जो है वो आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। क्वेश्चन हमारा क्या है? क्वेश्चन है कि एक सेंसस में जो है वो एक सर्टन फ्लैट में number of families, different families में जो है वो जो चिल्ड्रन की जो तादाद है वो डिफरेंट है। किसी में फाइव है, किसी में थ्री, किसी में थ्री, किसी में ज़ीरो, किसी में टू, किसी में वन, किसी में ज़ीरो, किसी में थ्री। तो हमारे पास हमने क्या मालूम करना है, find the average of children per family, कि पर फैमिली जो है वो कितने जो है वो चिल्ड्रन है, average मालूम करनी है। तो average का हमारे पास जो फार्मूला होता है, average is equal to sum over number. ठीक है, तो नम, हम क्या करेंगे कि तमाम जो चिल्ड्रन हैं उनको प्लस कर लेंगे। तो पर फैमिली का मतलब है जो पर फैमिली होता है, जो पर के बाद जो आता है वो हमेशा जो है वो नंबर होता है, वो नीचे आता है, और जिस जिसकी average मालूम करनी होती है उसका वो हम क्या करते हैं, सम लेते हैं। लेकिन यहाँ पे देखने की बात यह है कि हमारे पास नंबर ऑफ फैमिलीज कहाँ से आएंगी। हमारे पास नंबर ऑफ चिल्ड्रन तो है, देखिए नंबर ऑफ चिल्ड्रन हमारे पास आ, कौन से हैं, five plus three plus three plus zero plus two plus one plus zero plus three and plus one. ये वन लास्ट वाला जो है वो इस साइड पे है। ठीक है, ये तो हमारे पास आ जाएगा, सम तो हमारे पास आ जाएगा, लेकिन नंबर ऑफ फैमिलीज हम कहाँ से लेंगे? जी क्वेश्चन को गौर से पढ़ें। The census of nineteen eighty one shows that on a certain flat in Karachi the number of children in each family, हर एक फैमिली में, तो हम इनको काउंट कर लेते हैं, जितने ये हैं उतनी ही फैमिलीज हैं। जैसे one two three four five six seven eight nine, तो फैमिलीज कितनी है, नाइन। तो सम हम इनका ले लेंगे और नंबर कितने हैं, नाइन। हमारे पास नंबर ऑफ फैमिलीज कितनी है, नाइन। तो ये हमारी क्या निकल के आ जाएगी, average average of children per family आ जाएगी। ठीक है, ये टोटल चिल्ड्रन है, total children divided by total number of families, तो हमारे पास आ जाएगी average per average of children per family. तो इसको प्लस करें, इसको five three eight eight eleven eleven और two thirteen thirteen fourteen fourteen and four eighteen, eighteen को डिवाइड कर दें नाइन पे, तो ये क्या आ जाएगा, टू। तो हमारे पास average निकल के आ गई टू।